हाई गाईज वेलकम बैक अगेन तो आज के इस विडियो में हम बात करने वाले हैं aptitude preparation की websites की तो जहां से आपको aptitude का preparation करना है और कहां से आप उसकी practice कर सकते हो यह जो websites है वो मैं आज आपको important websites बताने वाला हो इस वीडियो के अंदर पिछली वीडियो में आपको syllabus बता रहा है aptitude का वह वीडियो जिए आपने देखाने होगा तो देख लीजेगा क्योंकि उसके अंदर main है आपका aptitude का syllabus क्योंकि वह confusion रहता है कि पढ़े क्या कौन से topics में पढ़ना है aptitude के अंदर वह syllabus का ब्लॉग और वीडियो दोनों भी है वह आप देख सकते हो तो उसकी link description box आपको मिल जाएंगी तो अब भी बात कर लेते हैं websites की तो चलिए फिर स्क्रीन के उपर बात करतें websites की तो यहाँ पर जो सबसे पहली website है हमारी वह है यहाँ पर indiabix.com तो indiabix.com के उपर आपको aptitude के सारे topics मिलते हैं यहाँ पर आपको टेंशन ही नहीं किसी topic का जैसे कि आप देख सकते हो topics जो भी मैंने syllabus में discuss की तो वो topics मिल रहे हैं वो topics आप देख सकते हो यहाँ पर तो इस topics से इनके उपर आपको simply कुछ नहीं करना है क्लिक करना है और इसके questions और answers आपका पर मिल जाएंगे तो प्रैक्टिस आप ऐसे कर सकते हो बहुत अच्छे से प्रैक्टिस आप आपके कर सकते हो इन questions की देन उसी तरह यहाँ पर data interpretation के लिए आपको topics दिखाया दे रहे होंगे table charts अब table charts के उपर आप practice कर सकते हो then verbal ability जो कि हमने discuss किया था verbal ability के उपर spotting errors यह जो topic है बहुत important है उसकी भी आप questions के practice हैसे कर सकते हो then logical reasoning, verbal reasoning, non-verbal reasoning तो इसके अंदर syllogism, जो इस series है उसके questions, blood relation यह सारे आपको topics के questions और answers आपे with explanation मिल जाएंगे इस website के उपर और एक अच्छी बहुत बता हुई specific की वह है online test, यहाँ पर आप test series भी लगा सकते हो, time लगा के आप practice कर सकते हो, जिसके अंदर आपको देखे, random questions आएंगे, जो है random questions के test है, जिसके अंदर 20 questions रहेंगे, 30 minutes आपको दिये जा रहे, बिलकुल free test है, आप आप test को start कर सकते हो, को जो हमारी second website है, वो है gigsforgigs.com, जिसके उपर, आप जितने भी अप्टियूट के topics है, वो preparation कर सकते हो, उनके practice भी कर सकते हो, सीख सकते हो, यहाँ से, तो जिसके मैंने देखा, content period आपको दिया गया है, परबल आपको दिया गया है, logical reasoning आपको दिया गया है, तो जिसके अंदर आपको देखिए, यहाँ पर सीखने के लिए बोला गया है, numbers, आपको सीखना होगा, तो हैसे आप सीख सकते हो, practice भी कर सकते हो, सीखना कैसा, यानि की, इनके एक blog रहेंगा, जिसके उपर आपको, वो completely numbers सिखा देंगे, कि whole numbers क्या रहते है, natural number क्या रहते है, prime number क्या रहते है, तो वो completely आपको सिखा देंगे, और उसके practice करनी होगे, तो वहाँ पर side में, practice का भी आपको option दिया है, तो वो practice कर सकते हो, देखिए, यहाँ पर questions आपको दिखा दे रहोंगे, बिद उसका explanation आपको answer आपको मिल जाएंगा, तो इसी तरह यहाँ पर verbal ability के लिए, और logical reasoning के लिए same है, देन यहाँ पर third website के दी बात करते हैं, तो वो है placement preparation.io, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, कुछ topics आपको दिखा दे रहोंगे, important topics, इसको मुझे पढ़ना होगा, तो यहाँ पर आपको तीन चीज़े दी जाती है, concept, तो average के बारे में concept आपको मिल जाएंगा, क कि what is average, how to find average of for given numbers, rule of average, average of two or more group taken together, what is average speed, यहाँ जितने भी main main topics जिसको पर questions बनते हैं, वो आपको दिये गया है, तो वो यहाँ से आप सीख सकते हो, बिलकुल आपको उसके formulas के साथ में वो दिया गया है, समझा के बताया हुआ है, easy language में, then formulas भी हम आपको देख सकते है, formulas जो क में हाँ पर पार्ट करेंगे न, तो वो आपको दिया गया, a plus 1 by 2, तो इस तरह से देखे, formulas आपको दिये गये, यह आप read कर सकते हो, इसको आप रटा लगा सकते हो, then यहाँ पर उसके उपर आपको practice questions भी मिल जाएंगे, practice questions कैसे, तो देखे, हाँ पर MCQS practice questions दिये गये, उसक आप answer भी यहाँ पर देख सकते हो, तो इस तरह से यहाँ पर practice भी आप कर सकते हो, then यहाँ पर third website होगी, fourth website है freshprep.com, तो यह जो website है, यहाँ की एक बात बताओ, यह company wise आपको aptitude provide करती है, जैसे कि यहाँ पर रहे के take minder aptitude questions 2030, syntel के लिए, syntel का test pattern, vipro का, delight का aptitude questions, मैफैसिस का, IBM का, यहाँ के company wise, आपको यहाँ पर questions दे रहे है aptitude के, उस तरह यहाँ पर यहाँ पर TCS and Ninja के लिए check करेंगे, तो TCS Ninja के लिए यहाँ पर questions मिल जाएंगे, लेकिन उससे पिले आपको यहाँ पर sign up करना पड़ेंगा, यह access करने के लिए, यहाँ पर एक और अच्छी बात है क यहाँ से बेस्ट प्रैक्टिस आप कर सकते हो, यहाँ से बेस्ट प्रैक्टिस आप कर सकते हो, देने हमारे जो फिफ्ट वेस्ट है, वो है freshersworld.com, जिसके ओपर देख सकते हो, आप quantitative, aptitude, verbal ability, logical reasoning, इनके सब के topics आपको दे रखे, मैं अभी verbal ability का एक topic चेक करूँ आपके, तो म बिल्कुल आप ऐसे पढ़ सकते हो, और यह नहीं, इसके हमें next study हम करेंगे, तो आपको, आपको questions भी provide करेंगे, तो questions, उनके answers भी provide करेंगे, तो इतना हमने आपको देखा, verbal ability के लिए, यहाँ पे हम number system के लिए, आपको time and work के लिए देख लिए, तो time and work भी आपको questions दिये ग गया है, तो बहुत अच्छी website है, for preparation aptitude, देखे, with explanation आपका answers दिये गए है, और उसके बाद में next website की बात करें, तो prepinsta.com, यहाँ पे तो आपको बहुत सी चीजे मिल जाएंगे, इस website के उपर, यहाँ पर taste series भी मिलेंगे आपको, आप हैपे questions को attempt कर सकते हो, अच्छे से, जै आपको बहुत मिल जाएंगे, देखे, numbers, speed and work, classical banking, progressions, probability and combination, geometry, यह सब आप हैसे पर सकते हो, तो यहाँ पर numbers के अंदर हमने देखा है, यहाँ सारे topics आपको मिल रहे है, उसके पर questions, formulas, tricks and shortcuts वह आपको मिल रहे है, और यहाँ पर यहाँ पर questions पर click करूंगा, तो आप questions को भी attempt कर सकते हो, यहाँ से, यहाँ पर start करके, आप questions को भी attempt कर सकते हो, बिल्कुल, आपको उसका explanation के साथ में आपको answers मिल जाएंगे, तो यह बहुत website, बहुत useful website रहने वाली आपके preparation के लिए, तो यहाँ पर यह जो website में आपको बता ही, बहुत useful है आपके preparation के लिए, और एक website है, जो कि जहाँ से आप practice कर सकते हो, वो website है, free online test.im, यहाँ पर आपको क्या करना है, कुछ नहीं, यहाँ पर इस website पर आपको मिलते है, free में test, तो free test मिलती है, आपको topic wise यहाँ पर, वो मैं आपको दिखा देता हूँ, एक बार, तो हमारे सामने online active test का, पुरा यहाँ पर topics आपको दिखा दे रहे होंगे, तो जैसे कि मैं आपको time and work open किया, तो यह जैसे मैं open करूँगा, यहाँ आपको पहले सिखाएंगे time and work क्या र आपको दिखा दे रहे होंगे, तो ऐसे चार-पाच अलग-अलग topic के उपर test आपको मिलती है, आप वो solve कर सकते हो, attempt कर सकते हो, तो देखिए यहाँ पर tricks वगेरा सब बता रखा है, practice करना है, तो आप यहाँ से कर सकते हो, then जो last website है हमारी, वो है youthforwork.com, और इस website पर आपको company wise, test आप दे सकते हो, लेकिन इससे पहले आपको आपको आपर login करना पड़ेंगा, तो यह भी website के link आपको description box में मिल जाएंगी, यह भी आप solve कर सकते हो, यहाँ आपको practice कर सकते हो, और यह रहा हमारा वो blog जहाँ पर आपको completely detail में syllabus दे रखा है, aptitude का, तो वो भी आप एक बा जाहिन बन्दे मात्रम